त्योहारी सीजन में मिष्ठान भंडारों की मिठाइयों पर मिलावट की जांच करने वाला खाद्य सुरक्षा विभाग इन दिनों सोया हुआ है, क्योंकि दिवाली के कुछ दिन रह जाने पर भी शायद विभाग ने शहर के किसी भी मिष्ठान भंडार पर लोगों को दी जा रही मिठाइयों की जांच नहीं की है। हालांकि त्योहारी सीजन में खाद्य सुरक्षा विभाग लगातार मिष्ठान भंडारों व खाद्य भंडारण के गोदामों व ठिकानों पर लगातार छापा मारने का कार्य करता है, लेकिन इस बार ऐसा कुछ भी नहीं देखने को मिला है। इसलिए शहर की जनता अपने रिस्क पर मिठाइयां खरीदे। दरअसल त्योहारी सीजन के दौरान बाजार में मिलावटी मावा मिठाइयों की भरमार रहती है और मिलावट के साथ साथ इस बार तो मच्छर का प्रकोप बहुत ज्यादा है। इसके सेवन से लोगों की सेहत बिगड़ने का भी डर बना रहता है। संबंधित सरकारी विभागों की टीमें भी बड़े पैमाने पर त्योहारों के दौरान नकली मावा व मिलावटी मिठाइयों की खेप बरामद कर मिलावटखोरों पर शिकंजा कसती है, लेकिन इस बार शायद विभाग को लोगों की सेहत की कोई परवाह नहीं है। आपको बता दें, अगर मिठाइयों में किसी प्रकार की मिलावट मिलती है तो संबंधित प्रतिष्ठान संचालक पर एफआईआर और जुर्माना भी ठोका जाता है। अगर बात की जाए कार्रवाई की तो मिठाइयों में मिलावट के सैंपल लेकर विभाग जांच के लिए भेजता है। इस प्रक्रिया में लंबे समय लग जाता है। आम लोगों को पता भी नहीं चलता कि मिठाइयों में मिलावट करने वाले दुकानदार पर कार्रवाई क्या हुई है या जिस दुकानदार की जांच की गई है उसकी मिठाइयां गुणवत्ता के पैमाने पर खरी हैं या नहीं, क्योंकि अब दिवाली आने में समय कम है। अब पता ही नहीं कब जांच होगी और कब उसका परिणाम आएगा। अब शायद यही कहना पड़ेगा कि Bhiwani के लोगों की सेहत राम भरोसे।